प्यारे साथियों आप से भी का स्वागत करता हूँ अपनी यूटूब परिवार MRS study में तुरियर यहाँ पे आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ डिरेक्ट इंटर्व्यू बैसिस पे आपका जो है बियार के पॉलिटेक्निक कॉलेज में आपका सेलेक्शन होने जा रहा है जो कि राजकिये पॉलिटेक्निक अस्वथावा नालंदा का तरफ से यहाँ पे नोटिस दिया गया है जिसमें बताया गया है कि आप जो भी इंटर्व्यू में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं वे लोग अपना बायो डाटा के साथ साथ अपलब रिजियूम के साथ साथ और इजनल डॉक्मेंट्स और एक्सवेरियन सेर्टिफिकेट है तो वो अपना लेकर आएंगे और सेल्फ अस्टेस्टेड आपका जो है दो गेस्ट लेक्श्रर का और गेस्ट लैव अस्टेंट और इंश्ट्रक्टर का जो इंटर्व्यू होगा वो आपका 31 जुलाई को 11 वज़े से आपका लिया जाएगा यहां पर बुला जा रहा है कि इंटरव्यू के बाद अगर आप सेलेट होते है तो आपको डेमो क्लास देना होगा तभी जाकर आपका प्रोपर तरीके से इतलब सेलेक्शन हो पाए है तो यहाँ पे बात किया जाए गेस्ट लेक्चरर की तो Computer Science and Engineering और गनित का गेस्ट लेक्चरर के लिए यहाँ पे बुला गया है तो Computer Science and Engineering में अगर आपने भी टेक कर रखा है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं और गनित के गेस्ट लेक्चरर के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो B.A.C. Maths आपका होना चाहिए वही अगर बात किया जाए गेस्ट इंस्ट्रक्टर और लैव असिस्टेंट की तो आपका जो है Mechanical, Electronics, Computer Science, Engineering, Physics, Chemistry और Civil इन ब्रांचेज में अगर आपने minimum qualification डिप्लोमा कर रखा है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं और इंटर्व्यू में participate कर सकते हैं बट maximum अगर आपके पास बीटेक है और experience भी है तो आप यहाँ पे आपको preference दिया जाएगा जो भी आराच्छन के नियम है बिहार सरकार का वो आराच्छन का नियम जो है यहाँ पे अलागू होने वाला है आने जाने का कोई भी खर्च विभाग या कॉलेज के तरफ से आपको नहीं मिलने वाला है यह चीज आपको ध्यान रखने है तो इंटर्व्यू का डेट मैंने बता दिया कि कब-कब आपका इंटर्व्यू होने वाला है 30 जुलाई और 31 जुलाई यहनि आज से 7 दिन बाद आपका जो है इंटर्व्यू होगा तो अगर आप इंटर्व्यू में पार्टिसिपेट कर सकते हैं ओके टेंक्यू